हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे फिजिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो कि आने वाले बीएसएससी, बीपीएससी या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो पहला टॉपिक है हमारा Current Division Formula। ये कहाँ पे लगता है? जब दो रेसिस्टेंस या दो से अधिक रेसिस्टेंस पैरेलल में लगे हो। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन गिवन है, दो रेसिस्टेंस है आर वन और are to. Are, are one की वैल्यू कितनी है? थ्री ओम, are to की वैल्यू है सिक्स ओम। ये दोनों क्या है? पैरेलल में लगा हुआ है और इसके साथ एक बैटरी कनेक्ट है ट्वेंटी वोल्ट का। आपसे पूछ रहा है कि रेसिस्टेंस आर वन में करंट की वैल्यू कितनी होगी और रेसिस्टेंस are to में करंट की वैल्यू कितनी होगी। तो हमने मान लिया कि बैटरी जो टोटल करंट डिलीवर कर रहा है आई है, ठीक है, बैटरी जो करंट डिलीवर कर रहा है आई है, और आर वन में करंट कितना है? I one है, और are to में करंट कितना है? आई टू है। तो एक फॉर्मूला होता है, I one की वैल्यू कितनी होगी, तो सामने वाले रेसिस्टेंस को ना, प्रतिरोध को ऊपर लिखो are to, divide किससे करना होता है, दोनों को ऐड करो R one plus R two, और मल्टीप्लाई किससे करना होता है, टोटल करंट से। सिमिलरली जब हम लोग आई टू are to पे आते हैं तो are to में करंट की वैल्यू कितनी होगी, तो आई टू माना है, और आई टू की वैल्यू कितनी होगी, तो सामने वाले रेसिस्टेंस को ऊपर लिखो आर वन, डिवाइड किससे करना होता है, दोनों रेसिस्टेंस को ऐड करो R one plus R two, multiply किससे करना होता है, टोटल करंट से, जो बैटरी डिलीवर कर रहा है। अभी इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो सबसे पहले हमें क्या निकालना है यहाँ पे, टोटल करंट। टोटल करंट कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले क्या करेंगे ना, हम आर इक्विवेलेंट निकालेंगे। तो आर इक्विवेलेंट क्या होगा, आर वन और are to जब पैरेलल में हो तो आर इक्विवेलेंट क्या होता है, R one into R two divided upon R one plus R two. यहाँ पे आर वन क्या है, थ्री ओम है, are to क्या है, सिक्स ओम है, तो three into six divided upon three plus six कितना आया, टू ओम आ गया। तो आर इक्विवेलेंट आपका क्या आया, टू ओम आया, और Voltage गिवन है ट्वेंटी वोल्ट, तो करंट की वैल्यू क्या होगी, तो हम क्या जानते हैं we equal to क्या होता है, आर आई। तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, we upon are. Voltage कितना है, ट्वेंटी वोल्ट है, और आर इक्विवेलेंट कितना आया, टू ओम। तो मतलब टोटल करंट की वैल्यू कितनी आई, टेन एम्पियर। टोटल करंट की वैल्यू कितनी आई, टेन एम्पियर। अब हमें क्या निकालना है, I one पे आते हैं, तो I one equal to क्या होगा, R two upon R one plus R two. Are to कितना है, सिक्स ओम, are to आपका सिक्स ओम है, तो are to हमने यहाँ पे सिक्स ओम पुट कर दिया। फिर क्या करना है, दोनों को ऐड करो, सिक्स प्लस थ्री, मल्टीप्लाई किससे करना होता है, टोटल करंट से। टेन है आपका टोटल करंट, जो, जो करंट बैटरी डिलीवर कर रहा है, तो इसे सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी अपॉन थ्री एम्पियर। तो I one की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी अपॉन थ्री एम्पियर। फिर हमें are to में निकालना है, तो यहाँ पे आई टू हमने माना है, तो आई टू में क्या करेंगे, आई टू इक्वल टू क्या होगा, सामने वाले रेजिस्टेंस को ऊपर लिखो, थ्री ऊपर लिखेंगे यहाँ पे, तो थ्री हमने यहाँ पे ऊपर लिख लिया। फिर ऐड करना है दोनों रेसिस्टेंस को, सिक्स प्लस थ्री मल्टीप्लाई किससे करना है, टोटल करंट से। टेन से मल्टीप्लाई किया तो आई टू की वैल्यू कितनी आ गई, टेन अपॉन थ्री एम्पियर। तो I one की वैल्यू है ट्वेंटी अपॉन थ्री एम्पियर और आई टू की वैल्यू आ गई ten ten upon three ampere. लेकिन यहाँ पे एक चीज़ हम लोग देखेंगे, इस क्वेश्चन को बिना इस फॉर्मूला का यूज किए हुए और काफ़ी इजी वे में सॉल्व कर सकते हैं। तो फिर ये फॉर्मूला मैंने बताया क्यों, तो अभी समझ लेते हैं। अब देखो सीरियस सर्किट क्या है, पैरेलल में है ना, तो जब यहाँ अगर ट्वेंटी वोल्ट है तो यहाँ पे भी ट्वेंटी वोल्ट होगा, यहाँ पे भी ट्वेंटी वोल्ट होगा। पैरेलल में क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है। तो यहाँ पे रेसिस्टेंस की वैल्यू गिवन है ना, क्या है, थ्री ओम। Voltage भी पैरेलल में, पोटेंशियल डिफरेंस भी पता है क्योंकि पैरेलल में है तो ट्वेंटी वोल्ट है। तो जब ट्वेंटी वोल्ट पता है, पोटेंशियल डिफरेंस है, रेसिस्टेंस पता है थ्री ओम है, तो I equal to क्या होगा, we upon are. तो भी कितना है, भी क्या है आपका यहाँ पे ट्वेंटी वोल्ट है ना, ट्वेंटी अपॉन थ्री, सिंपल हो गया। सिमिलरली are to के अक्रॉस करंट कितना होगा, are to में करंट कितना होगा, तो are to में करंट क्या होगा, पोटेंशियल क्या है, ट्वेंटी वोल्ट ही है, पैरेलल में है, ट्वेंटी, रेसिस्टेंस कितना है सिक्स ओम, तो ट्वेंटी अपॉन सिक्स हो जाएगा। तो ये तो काफ़ी इजी इजी वे में सॉल्व हो गया। तो फिर इस फॉर्मूला का यूज क्या पड़ा, तो इस पर क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर हमें पता चल जाएगा इस फॉर्मूला का यूज कहाँ पे है। अब देखो कोई सर्किट है, यहाँ पे मान लो कि सिक्स ओम का कोई रेसिस्टेंस लगा हुआ है और यहाँ पे फोर ओम का एक रेसिस्टेंस लगा हुआ है, ठीक है, और बैटरी से कनेक्ट है, और बैटरी का वो पोटेंशियल डिफरेंस गिवन नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस गिवन नहीं है, बस क्वेश्चन में बताया हुआ है कि जो ये बैटरी है total ten ampere current deliver कर रहा है। आपको बताना है सिक्स ओम में करंट क्या होगा और फोर ओम में करंट क्या होगा। तो मैंने कंसेप्ट क्या बताया था, मान लो कि इसमें I one है और इसमें आई टू है, तो I one क्या बताया था मैंने, पहले सामने वाले रेजिस्टेंस को ऊपर लिख लो फोर अपॉन, फिर दोनों को ऐड करो सिक्स प्लस फोर, किससे मल्टीप्लाई करना है, टोटल करंट से जो बैटरी डिलीवर कर रहा है। तो यहाँ पर टोटल करंट कितना है, टेन एम्पियर है ना, तो टेन से मल्टीप्लाई करो, इसे सॉल्व करोगे तो four upon ten into ten कितना आया, फोर एम्पियर आया। तो I one में रेसिस्टेंस सिक्स ओम में करंट की वैल्यू कितनी होगी, फोर एम्पियर। तो जब इसमें फोर एम्पियर है और टोटल करंट कितना है टेन एम्पियर, तो इसमें कितना जाएगा, सिक्स एम्पियर जाएगा, इसमें कितना जाएगा, सिक्स एम्पियर। तो इस फॉर्मूला का यूज आपको यहाँ पे पड़ सकता है। <coughs> अगले टॉपिक पे आते हैं। अगला टॉपिक है हमारा Voltage division formula, इसका यूज कहाँ पे करते हैं, जब सर्किट क्या हो, सीरीज में हो। जैसे दो रेसिस्टेंस यहाँ पे सीरीज में है, तो सीरीज में क्या होता है, करंट तो सेम होता है, पोटेंशियल डिफरेंस अलग-अलग होता है, करंट सेम होगा। तो एक सर्किट है यहाँ पे, आर वन की वैल्यू क्या है, सिक्स ओम है और are to की वैल्यू फोर ओम है। बैटरी कनेक्ट है ट्वेंटी वोल्ट का। आपसे पूछ रहा है कि आर वन के अक्रॉस Voltage ड्रॉप कितना होगा और are to के अक्रॉस Voltage ड्रॉप क्या होगा, तो कैसे निकालेंगे, तो इसका एक फंडा याद कर लो। <coughs> वी वन इक्वल टू क्या होता है, R one upon R one plus R two into total voltage, ठीक है। और we to में, we two equal to क्या हो जाएगा, R two upon R one plus R two into total voltage. बात समझ में, उसमें क्या था, करंट में क्या था, अपोजिट रेसिस्टेंस को ऊपर लिखना था ना Current Division Formula में। Voltage Division Formula में क्या है, जब सीरीज में हो तो जैसे we one की वैल्यू निकाल रहे हैं ना, तो आर वन को ही ऊपर, ऊपर लिखेंगे और नीचे टोटल रेसिस्टेंस को ऐड करके किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टोटल Voltage से। सिमिलरली we to कैसे निकालेंगे, R two upon R one plus R two into total voltage. अब देखो यहाँ से काफ़ी ईजी से निक-, काफ़ी ईजी वे में निकाल सकते हैं। We one की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आर वन कितना है यहाँ पे, सिक्स ओम है, तो six, six plus four total voltage कितना है, ट्वेंटी वोल्ट है, तो ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करो कितना आएगा, ट्वेल्व वोल्ट आएगा। सिमिलरली we to कितना हो जाएगा, four upon six plus four into twenty, total voltage से मल्टीप्लाई करो कितना आ गया, एट वोल्ट आ गया। तो यहाँ से हमने we one की वैल्यू निकाली और we to की वैल्यू निकाली। ये आपका होता है Voltage Division Formula. अगले टॉपिक पे आते हैं। अगला टॉपिक है हमारा capacitor connection in series and parallel. तो सबसे पहले देखते हैं सीरीज कनेक्शन को। जब कैपेसिटर सीरीज में कनेक्ट हो, जैसे यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हैं C one, C two, C three, C four, C N तक कोई एन कैपेसिटर सीरीज में कनेक्ट है, तो सी इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं, तो उसका एक फॉर्मूला होता है one upon C equivalent equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three plus one upon C C one C N. अब जैसे मान लो कि यहाँ पे दो कैपेसिटर है, ठीक है, और टू माइक्रोफैराड और टू माइक्रोफैराड यहाँ पे सीरीज में कनेक्ट है, तो सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, तो वन अपॉन सी इक्विवेलेंट हो जाएगा आपका one by two plus one by two. Solve करोगे कितना आएगा, वन अपॉन सी इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, वन, तो सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, वन माइक्रोफैराड, वन माइक्रोफैराड। तो जब, जब सीरीज में कनेक्शन हो कैपेसिटर के केस में, तो सी इक्विवेलेंट क्या होता है, one upon C equivalent equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three plus one upon C N.
जितना कैपेसिटर हो उतना आपको करना होता है। और एक और पॉइंट याद रखना है, सीरीज कनेक्शन में क्या होता है, the magnitude of charge on all plates is same. Series connection में क्या होगा कि सारे कैपेसिटर पे ना चार्ज की वैल्यू समान होगी। जैसे यहाँ पे अगर चार्ज क्यू है तो इस पे भी चार्ज क्यू होगा, इस पे भी चार्ज क्यू होगा, इस पे भी चार्ज क्यू होगा, सब पे चार्ज क्यू होगा। चेंज क्या होगा? चेंज आपका होगा Voltage, ठीक है, चेंज क्या होगा? Voltage. अब एक क्वेश्चन कर लेते हैं। दो कैपेसिटर है, सीरीज में कनेक्ट है, C1 और C2। C1 की वैल्यू है 2 माइक्रोफैराड, C2 की वैल्यू है 3 माइक्रोफैराड। बैटरी से कनेक्ट है, 100 वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट है। आपको बताना है कि C1 और C2 के क्रॉस Voltage कितना होगा। तो मैंने मान लिया कि यहाँ V1 है, यहाँ पे V2 है, चार्ज तो सेम होगा। तो V1 equal to क्या होता है, C2 upon C one plus C two. Resistance के केस में क्या था कि जैसे V1 के साथ वाले रेसिस्टेंस को ऊपर लिखते थे ना, यहाँ पे उल्टा है उसका। V1 equal to हो जाएगा C two upon C one plus C two into total voltage, और we two equal to क्या हो जाएगा, C one plus C one plus C two into total voltage. अब यहाँ से आपसे पूछ रहा है कि इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस क्या होगा, आपको बताना है। तो जब सीरीज में है तो वन अपॉन सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, one upon C one plus one upon C two. तो one upon two plus one upon three solve करने में कितना आएगा, वन पॉइंट टू माइक्रोफैराड। तो सी इक्विवेलेंट आपका कितना हो गया, वन पॉइंट टू माइक्रोफैराड। अब अगले क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि charge, charge stored in each capacitor. तो चार्ज का फॉर्मूला क्या होता है, Q equal to C into V. C क्या है यहाँ पे, सी इक्विवेलेंट है। तो सी इक्विवेलेंट आपका कितना आया, कितना आया है यहाँ पे, 1.2 माइक्रोफैराड आया है। तो 1.2 माइक्रोफैराड पुट कर दो। Voltage कितना है, तो Voltage क्या है आपका, 10 वोल्ट है। Voltage यहाँ पे 10 वोल्ट है ना, तो Voltage के वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो। तो जो 1.2 माइक्रोफैराड मल्टीप्लाई करोगे 100 वोल्ट से तो कितना आएगा, तो क्यू की वैल्यू कितनी आ गई, 120 माइक्रोकूलम। और सा-, क्योंकि सीरीज में है ना तो सारे कैपेसिटर पे यही चार्ज होगा। अब आपसे पूछ रहा है कि पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है अक्रॉस ईच कैपेसिटर। तो क्या बताया था मैंने, we one की वैल्यू कितनी होगी, तो उसके सामने वाला जो कैपेसिटेंस है ना उससे पहले ऊपर लिखो। तो we one equal to क्या हो जाएगा, 3 ऊपर होगा, three upon three plus two multiply by total voltage hundred, कितना आया, 60 वोल्ट आया। सिमिलरली जब we to की वैल्यू निकालनी है तो इस वाले कैपेसिटेंस को ऊपर लिखेंगे, two upon total capacitance three plus two multiply किससे करेंगे, टोटल Voltage से, 100 से। तो यहाँ पे we to की वैल्यू कितनी आ गई, 40 वोल्ट, 40 वोल्ट। तो we one की आगे वैल्यू 60 वोल्ट और we to की वैल्यू 40 वोल्ट। अगले टॉपिक पे आते हैं।
अगला है हमारा पैरेलल कनेक्शन। अभी तो हमने क्या देखा था, सीरीज कनेक्शन कैपेसिटर का, और अब हम लोग देखेंगे पैरेलल कनेक्शन। तो देखो पैरेलल कनेक्शन में क्या होता है, मान लो कि यहाँ पे C one, C two, C three क्या है, पैरेलल कनेक्ट है और बैटरी से जुड़ा हुआ है। Voltage क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस भी है। तो पैरेलल कनेक्शन में सी इक्विवेलेंट क्या होता है, सिंपली आपको ऐड कर देना होता है। तो यहाँ पे सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, पैरेलल के केस में क्या हो जाएगा, C one plus C two plus C three. अगर एन कैपेसिटर हो तो C one plus C two plus C three plus C N. तो पैरेलल में क्या करना होता है, सिंपली ऐड कर देना होता है। इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कैसे निकालेंगे, सिंपली आप ऐड कर दोगे। और पैरेलल कनेक्शन में क्या होता है, potential difference, potential, uh, difference across each capacitor will be same. Potential difference क्या होगा, सेम होगा। पैरेलल में जो Voltage यहाँ होगा वही Voltage यहाँ होगा, वही Voltage सी वन के अक्रॉस भी होगा। अब इस पर एक क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। प-, पैरेलल में क्या होता है, चार्ज केवल अलग-अलग होता है और चार्ज की वैल्यू कैसे निकालते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, तीन कैपेसिटर है, पैरेलल में कनेक्ट है, सी वन है वन माइक्रोफैराड, सी टू है टू माइक्रोफैराड और सी थ्री है थ्री माइक्रोफैराड। हंड्रेड वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट है। आपसे पूछ रहा है, सबसे पहले तो पूछ रहा है कि इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस क्या होगा। तो पैरेलल में है ना, तो सी इक्विवेलेंट कितना होगा, सिंपली ऐड कर दो, one plus two plus three कितना होगा, सिक्स माइक्रोफैराड, सिंपल है। और क्यू वन और क्यू टू और क्यू थ्री की वैल्यू कैसे निकालेंगे यहाँ पे, तो देखो एक फॉर्मूला होता है, Q one equal to C one upon C one plus C two plus C three into total charge. Q two वैसे ही निकाल लो, क्यू टू, क्यू टू आपका किस पे चार्ज है, सी टू पे, तो सी टू को ऊपर लिख लो, C one plus C two plus C three into total charge. Q three क्या हो जाएगा, तो C three upon C one plus C two plus C three into total charge. याद करने का तरीका क्या है, क्यू वन है तो क्यू वन के साथ जो आपने जिस कैपेसिटर पे चार्ज माना है क्यू वन, उस कैपेसिटेंस को ऊपर लिखो, फिर टोटल ऐड कर दो। क्यू टू पे same C two upon C one plus C two plus C three, Q three पे same C three upon C one plus C two plus C three, और मल्टीप्लाई किससे करना है, टोटल चार्ज से। तो हम यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकाल लिया हमने, तो क्या आया सिक्स माइक्रोफैराड, सिक्स माइक्रोफैराड। तो टोटल चार्ज कितना डिलीवर करेगा बैटरी, सी इक्विवेलेंट से जब Voltage को मल्टीप्लाई करेंगे, Q equal to C भी होता है ना, तो यहाँ पे सी इक्विवेलेंट से Voltage को मल्टीप्लाई करोगे तो टोटल चार्ज आएगा। तो सी इक्विवेलेंट कितना है, सिक्स माइक्रोफैराड, मल्टीप्लाई कर दो हंड्रेड से, तो कितना, कितना आ गया, सिक्स हंड्रेड माइक्रोकूलम। अब हमें पता चल गया ना कि टोटल चार्ज कितना है, सिक्स हंड्रेड माइक्रोकूलम। तो चार्ज डिलीवर कर रहा है हंड्रेड वोल्ट की बैटरी, कितना है, सिक्स हंड्रेड माइक्रोकूलम, जो कि टोटल चार्ज है। अब आप वही फॉर्मूला यूज कर लो, Charge storage in each capacitor कितना हो जाएगा, तो क्यू वन पे क्या हो जाएगा, सी वन कितना था, वन माइक्रोफैराड था ना, तो one microfarad divided upon one plus two plus three microfarad, multiply कैसे करना है, टोटल चार्ज से सिक्स हंड्रेड माइक्रोकूलम, कितना आ गया हंड्रेड माइक्रोकूलम। वैसे ही क्यू टू भी निकालो, two upon one plus two plus three, total कितना है सिक्स हंड्रेड माइक्रोकूलम, तो क्यू टू पे क्यू टू कितना हो गया टू हंड्रेड माइक्रोकूलम। क्यू थ्री कितना हो गया, थ्री आ गया, थ्री माइक्रोफैराड था ना सी थ्री, तो थ्री ऊपर लिखो, टोटल ऐड कर दो one plus two plus three, multiply किससे करना होता है टोटल चार्ज से सिक्स हंड्रेड माइक्रोकूलम, तो यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा थ्री हंड्रेड माइक्रोकूलम। तो क्यू वन की वैल्यू आ गई हंड्रेड माइक्रोकूलम, क्यू टू की वैल्यू आ गई टू हंड्रेड माइक्रोकूलम, क्यू थ्री की वैल्यू आ गई थ्री हंड्रेड माइक्रोकूलम। अब देखो यहाँ पे जो पहले क्वेश्चन में मैंने बताया था कि इसको और ईजी वे में हम लोग सॉल्व कर सकते थे, इसको और ईजी वे में सॉल्व कर लेंगे, इस फॉर्मूला, इस फॉर्मूला की जरूरत भी नहीं है। तो फिर इस फॉर्मूला का यूज क्यों किया हमने? अब देखो यहाँ पे हंड्रेड वोल्ट है ना, तो स-, तो potential difference across each capacitor will be same. Ten hundred volt यहाँ पे भी होगा, हंड्रेड वोल्ट यहाँ पे भी होगा, हंड्रेड वोल्ट यहाँ पे भी होगा, तो Q equal to C भी होता है। तो हमें क्या निकालना होता है, हमें क्या निकालना है, चार्ज की वैल्यू निकालनी है ना, तो सी वन पता ही है, और potential difference across C one कितना है, सेम होगा, हंड्रेड वोल्ट ही है, सिंपली मल्टीप्लाई कर दो, तो इससे हमारा आंसर तुरंत ही आ जाएगा दो सेकंड में। लेकिन हमने इस फॉर्मूला का यूज क्यों किया? अब देखो अगर यहाँ क्वेश्चन में हंड्रेड वोल्ट ना देके क्या देता कि टोटल फोर हंड्रेड माइक्रोकूलम डिलीवर कर रहा है करंट, ठीक है। अब पोटेंशियल गिवन नहीं है, पोटेंशियल डिफरेंस नहीं दिया हुआ है, बस इतना केवल दिया, दिया हुआ है ना कि जो टोटल चार्ज डिलीवर कर रहा है बैटरी कितना कर रहा है, फोर हंड्रेड माइक्रोकूलम। अब वहाँ पे क्या करोगे, तो फिर यही फॉर्मूला काम आएगा कि one equal to C one upon C one plus C two plus C three into total charge, मतलब टोटल डिलीवर चार्ज। तब जाके इस फॉर्मूला का आप, आप वहाँ पे आसानी से यूज कर सकते हैं। तो दिक्कत कहाँ पे आ जाएगी अगर इस फॉर्मूला का कॉन्सेप्ट आपके पास नहीं है, और अगर Voltage ना देके बस यही दे दे कि बैटरी जो है टोटल करंट टोटल चार्ज कितना डिलीवर कर रहा है फोर हंड्रेड माइक्रोकूलम, और अगर आपको ये फॉर्मूला पता नहीं है तो फिर दिक्कत हो जाएगी, फिर मुश्किल हो जाएगी। तो ये कॉन्सेप्ट जानना जरूरी है। आप कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूला देख लेते हैं। एनर्जी स्टोरेज इन कैपेसिटर कितना होता है, कैपेसिटर में जो एनर्जी स्टोर होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, हाफ सी वी स्क्वायर या Q square by two C या half Q cross V. Exam में पूछ सकता है कि एनर्जी स्टोरेज इन कैपेसिटर कितना होता है, तो आप मैक्सिमम लोगों को पता होता है हाफ सी वी स्क्वायर। तो हमें ये भी याद रखना है ना Q square by two C भी होता है और हाफ क्यू we भी होता है। कैसे होता है, देखो जो हाफ सी वी स्क्वायर है ना, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं ना, ऊपर नीचे हम लोग क्या करेंगे, सी से मल्टीप्लाई कर दो, तो सी स्क्वायर we square और नीचे सी हो गया। अब देखो Q equal to C V होता है ना, तो हम लोग इस वाले को लिख सकते हैं सी वी का whole square divided upon two C. और सी वी क्या होता है, क्यू होता है, चार्ज होता है, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना, Q square upon two C. तो ये भी फॉर्मूला हो सकता है एनर्जी स्टोरेज इन कैपेसिटर का, और या हाफ क्यू क्रॉस we भी हो सकता है। ये कैसे हुआ, तो देखो एक वी हटा लो यहाँ से, वी स्क्वायर को लिख सकते हो वी क्रॉस वी, जैसे हाफ सी वी स्क्वायर है ना यहाँ पे, हाफ सी वी स्क्वायर, तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो ना, half C V cross V, और ये क्या होता है, क्यू होता है ना, Q equal to C V, तो क्या हो गया हाफ क्यू क्रॉस we, तो ये भी आपका फॉर्मूला हो गया। ठीक है, तो आपको याद रखना है। दूसरा फॉर्मूला क्या है, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, एनर्जी स्टोरेज इन इंडक्टर क्या होता है, तो हाफ एल आई स्क्वायर। ठीक है, जैसे कोई, कोई इंडक्टर है, इसमें एनर्जी जो स्टोर होता है उसकी वैल्यू कितनी होती है, energy stored in inductor half L I square. अगले टॉपिक पे आते हैं और एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पावर ऑफ लेंस। <coughs> तो पावर ऑफ लेंस का फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन एफ। एफ क्या है, फोकल लेंथ है, और इसको हम लोग मीटर में लेते हैं। और पावर को किसमें मेजर करते हैं, डायोप्टर में, डी से डिनोट करते हैं। और दूसरा जो पॉइंट है, अगर पावर निगेटिव हो ना, if power is negative then lens will, lens will be concave lens या डाइवर्जिंग लेंस। अगर पावर निगेटिव हो तो लेंस कैसा होगा, कनकेव लेंस होगा या डाइवर्जिंग लेंस होगा। अब मान लो किसी का पावर है माइनस थ्री, तो आप बता सकते हो ना कि उसने कौन सा लेंस यूज किया होगा, कौन सा लेंस यूज किया होगा, कनकेव लेंस या डाइवर्जिंग लेंस। और उसे कौन सा दोष होगा, तो उसे होगा, अगर पावर निगेटिव में है ना तो याद कर लो, उसे होगा मायोपिया, निकट दृष्टि दोष। कौन सा दोष होगा, मायोपिया, निकट दृष्टि दोष है। मा-, मायोपिया में क्या होता है, नज़दीक की चीज़ें दिखाई देती है। निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि, दृष्टि दोष में क्या होता है, नज़दीक की चीज़ें दिखाई देगी लेकिन दूर की चीज़ें दिखाई नहीं देती है, तो क्या होता है, मायोपिया। तो आप पावर दे के समझ सकते हो ना उसे कौन सा दोष है और कौन सा लेंस यूज, उसने यूज किया है। तो जब पावर निगेटिव हो ना, तो जब पावर निगेटिव हो तो लेंस कौन सा यूज करेगा वो, कनकेव लेंस या डाइवर्जिंग लेंस। और उसे कौन सा दोष होगा, तो निकट दृष्टि दोष या मायोपिया, मायोपिया होगा। अगले पॉइंट पर आते हैं, और अगर पावर पॉजिटिव हो तो लेंस कैसा होगा, कन्वेक्स लेंस होगा या कन्वर्जिंग लेंस होगा। जैसे किसी का पावर है प्लस टू डायोप्टर, ठीक है, तो मतलब उसे कौन सा दोष है सबसे पहले, तो उसे दूर दृष्टि दोष है। इंग्लिश में क्या बोलते हैं, हाइपरमेट्रोपिया, इंग्लिश में बोलते हैं हाइपरमेट्रोपिया। और उसने कौन सा लेंस यूज किया होगा, जब पावर पॉजिटिव है तो उसने कौन सा लेंस यूज किया होगा, तो कन्वेक्स लेंस या कन्वर्जिंग लेंस। अब इस पे एक क्वेश्चन कर लेते हैं। एक क्वेश्चन है, if the power of lens is plus two dioptre then what, what will be the focal length of the lens. अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो देखो पावर तो गिवन है ना, तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन एफ, मीटर में होता है।
तो पावर की पावर की वैल्यू कितनी है, टू है ना, तो two equal to one upon F metre में लेंगे, तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगा, वन अपॉन टू, मतलब जीरो पॉइंट फाइव मीटर। अब आंसर किस में दिया हुआ है, सेंटीमीटर में, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, तो जीरो पॉइंट फाइव को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी सेंटीमीटर। मतलब ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और यहाँ से आपको क्या, क्या याद रखना है, देखो पावर क्या है, पॉजिटिव है, तो कौन सा लेंस यूज हुआ होगा, जब पावर पॉजिटिव है तो कौन सा लेंस यूज हुआ होगा, तो आंसर क्या होगा, अभी मैंने बताया था कन्वेक्स लेंस या कन्वर्जिंग लेंस। जब पावर पॉजिटिव हो, मैंने यहाँ पे बताया है ना, अगर पावर पॉजिटिव हो तो लेंस कौन सा यूज हुआ होगा, कन्वेक्स लेंस या कन्वर्जिंग लेंस। और उसे रोग कौन सा दोष होगा, कौन सा दोष होगा, दूरदृष्टि दोष या हाइपरमेट्रोपिया। तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।